आपने एक कहावत तो सुनी होगी, खोदा पहाड़ निकली चूहिया। और अब ये कहावत Bihar की राजनीति में एक नेता पर सटीक बैठ रहा है। वो नेता बड़े बड़े दावे करते थे, बड़े बड़े वादे करते थे, ये बातें कहते थे कि अगर हम चुनावी मैदान में उतर गए तो फिर सबका गढ़ हिला देंगे। और जब चुनावी मैदान में उतरे तो पता चला खुद का गढ़ हिल गया है। दो उम्मीदवार तो अपना जमानत तक नहीं बचा पाए, दो ने थोड़ी बहुत अपनी इज्जत बचा ली। चार सीटों पर उपचुनाव हो रहा था और Bihar के एक बड़े नेता, अपने आप को बड़े नेता मानने वाले ने पार्टी बनाई थी और उम्मीदवार उतारा था। अब आप भी समझ गए होंगे हम बात किसकी कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं Prashant Kishor की। Prashant Kishor ने अपने उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारा। Bihar के चार सीटों पर उपचुनाव हो रहे थे और वहां पर Prashant Kishor ने अपने उम्मीदवार उतारे। उम्मीदवार जब चुनावी मैदान में उतरे तो ये पता चला कि गढ़ हिलाने वाले का गढ़ खुद से हिल चुका है। यानी कि Prashant Kishor के चार उम्मीदवार में से दो उम्मीदवार का जमानत जब्त हो गया, दो उम्मीदवार ने अपनी इज्जत बचाई है, एक इमामगंज के उम्मीदवार ने और दूसरे बेलागंज के उम्मीदवार ने। तरारी और रामगढ़ के उम्मीदवार की तो बात ही मत करिए, उन लोगों की तो जमानत भी जब्त हो गई। और वहीं इमामगंज की बात करें तो इमामगंज के जो उम्मीदवार थे उन्होंने अपनी बहुत इज्जत बचाई है, शायद इसलिए भी क्योंकि चिराग पासवान उन जगह पर चुनाव प्रचार करने नहीं गए। अगर चिराग पासवान चुनाव प्रचार करने जाते तो शायद उतनी वोट नहीं आती। इमामगंज में खेला हुआ। बेलागंज की अगर बात करें तो बेलागंज में मुसलमान अगर नाराज राजद से नहीं होते तो शायद इतनी वोट नहीं मिलती। और सत्रह हजार वोट जो है वो बेलागंज में मिला है जनसुराज के उम्मीदवार को, और इक्कीस हजार वोट से राजद के उम्मीदवार की हार हुई है। तो ये अगर चुनाव नहीं लड़ते तो ये सत्रह हजार वोट राजद के उम्मीदवार को ट्रांसफर होता और फिर हार का मार्जिन बहुत कम रहता। लेकिन अब ये बातें कही जा रही है कि Prashant Kishor वोट कटवा है, मतलब अगर वोट कटवा की उपाधि दी जाए तो Prashant Kishor को देनी चाहिए क्योंकि उनकी भूमिका वोट कटवा के रूप में ही है। अब वोट कटवा किसे कहते हैं? वोट कटवा उसे कहते हैं कि जो ना दूसरे नंबर पर रहे और ना ही लड़ाई में रहे, यानी कि आप ना लड़ाई में हैं और ना ही कुछ कर पा रहे हैं, तो फिर वोट कटवा की उपाधि दी जाती है। वोट कटवा की उपाधि इसलिए भी दी जाती है कि आप अगर लड़ाई में नहीं है, जैसे मतलब आप कभी तीस हज़ार वोट से आगे चल रहे हैं तो कभी दस हज़ार वोट से पीछे चल रहे हैं, कभी पाँच सौ वोट से आगे चल रहे हैं तो कभी पीछे चल रहे हैं, मतलब लड़ाई हो रही है आपकी, आगे पीछे की लड़ाई हो रही है, तो इसमें आपको वोट कटवा की उपाधि नहीं दी जाएगी। जैसे अभी राजद को वोट कटवा की उपाधि दी जा रही है रामगढ़ में, नहीं थे लड़ाई में। लड़ाई में बीएसपी और भाजपा थी, बीजेपी और बीएसपी, बीजेपी बीएसपी चल रही थी। सत्रह हजार, पंद्रह हजार वोटों से बीएसपी आगे चल रही थी। अचानक ऐसा हुआ कि सत्रह सौ वोट से जीत हो गई बीजेपी के उम्मीदवार की, लेकिन दसवें राउंड में ही हार मान लेना, इसे वोट कटवा कहते हैं। अब Prashant Kishor क्या करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है कि जो Prashant Kishor बड़ा सा कार्यक्रम करके दो अक्टूबर को अपने पार्टी का ऐलान करते हैं, कहते हैं कि हम देश के तमाम दलों को ये दिखाएंगे कि Bihar में किस तरीके से राजनीति की जाती है। लगभग पाँच सौ नेता मंच पे बैठे हुए हैं, कार्यकर्ता बैठे हुए हैं, हुजूम लगा हुआ है और कहा जा रहा है कि चुनाव लड़ना है। लेकिन चार सीटों पर जब चुनाव हुआ, सारा दल बल सब धरा का धरा रह गया, सब कुछ। चुनाव परिणाम जब आया तो पता चल गया कि हमारी हैसियत कितनी है। Nitish Kumar ने एक तरीके से ये भी दिखा दिया कि आप अभी बच्चे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने भी दिखा दिया कि आप अभी बच्चे हैं, आपको अभी बहुत संघर्ष करना पड़ेगा। अभी आप आए हैं, लड़िए हारिए, अभी खेलिए कूदिए, उसके बाद देखा जाएगा दो हज़ार तीस तक आप क्या करेंगे। लेकिन Prashant Kishor ने जिस तरीके से अपनी रणनीति बनाई थी कि अगर हम चुनावी मैदान में उतरते हैं तो लोग विकल्प ढूंढ रहे हैं और वो विकल्प हम बनेंगे, लेकिन फायदा कुछ नहीं हुआ। लोग विकल्प ढूंढ रहे हैं, लेकिन Prashant Kishor को विकल्प नहीं बनाना चाहते हैं। वो किसी और को विकल्प बनाना पसंद करेंगे, लेकिन Prashant Kishor को विकल्प बनाना नहीं चाहते। और इसीलिए शायद Prashant Kishor के उम्मीदवार की बुरी तरीके से हार हुई है। अब जमानत बचाना भी एक बड़ी कला है कि अगर आप जमानत बचा ले तो वो भी एक बड़ी चीज़ है। आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.